तो हेलो गाइस, आज हम बनाएंगे बेले की सब्जी, जो काफ़ी टेस्टी बेले की सब्जी बना के रेडी करेंगे। बेसन के हम बेले बनाएंगे, बिना प्याज टमाटर के हम ये सब्जी बनाएंगे। और जब कुछ भी बनाने का जी ना करे, कुछ समझ में ना आए, तो आप इस तरह से इन बेले की सब्जी बनाइएगा, इसे काफ़ी टेस्टी बन के तैयार होती है। तो चलिए गाइस, इसके लिए करते हैं हम, हम तैयारी। तो सबसे पहले हमने एक कटोरी बेसन ले लेना है। मैंने एक कटोरी बेसन ली है और उसमें ये मसाले ऐड कर दूंगी, जिसमें हल्दी, नमक, मिर्च और जीरा पाउडर, जीरा और जीरा पाउडर है गाइस। इसको अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे इसके अंदर, बेसन के अंदर। आप चाहे तो अदरक लहसुन का पेस्ट भी इसमें ऐड कर सकते हैं। अब मैं इसमें दो चम्मच ऑयल ऐड करूँगी ताकि इसका आटा बिल्कुल सॉफ्ट तैयार हो। ये देखिए गाइस, अब मैं इसमें दो चम्मच ऑयल ऐड कर दूँगी और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो तेल को मैं साइड में कर देती हूँ। और इतना मैं पानी ले रही हूँ, लेकिन मुझे इतना पानी नहीं चाहिए, मुझे थोड़ा सा ही पानी चाहिए इसके अंदर। तो मैं एक चम्मच से थोड़ा थोड़ा सा पानी इसमें डालती रहूँगी। पहले अच्छे से मिक्स कर लिया है और मैं इसको अब थोड़ा थोड़ा सा पानी डाल के एक इसका स्टिक डो बना लूँगी। ये देखिए गाइस, एकदम टाइट डो मैंने इसका बना लिया है। ये देख पा रहे होंगे आप कितना अच्छे से इसका डो बन के रेडी हुआ है। तो मैं इस पर थोड़ा सा ऑयल डाल के और थोड़ा सा इसको और थोड़ा सा मसल मसल के इसको बना लूँगी। तो इससे हमारे जो बेले हम बनाएंगे काफ़ी सॉफ्ट बन के रेडी होंगे। तो चलिए गाइस, बनाते हैं हम हमारे बेले। तो इसके लिए मैंने ये इतना पानी लिया था, उसमें मैंने थोड़ी दो या तीन चम्मच ही इसमें पानी लगे। तो मैंने एक ही जो रोटी जिस पे हम बोल बेलते हैं वो ले लेंगे और इस पर थोड़ा थोड़ा सा हम लोई लेके इसको अच्छे से ऐसे करके मैश और इसको ऐसे हम इसके लंबे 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 बेले बांट लेंगे। इस तरह से हम बेले बना लेंगे। गट्टे की सब्जी भी बनती है इनकी, गट्टे की मैं अगली वीडियो में बताऊंगी। अभी मैं इस तरह से सारे बेले बना लिए गाइस, देख पा रहे होंगे आप। इस तरह से थोड़ी सी मेहनत बस यही लगती है। ये देखिए कुछ इस तरह से मैंने पतले पतले बेले बनाए गाइस। इतने आटे के इतने बेले बन के रेडी हुए हैं। तो चलिए गाइस, अब हम इनको करते हैं बॉयल। तो चलिए, तो मैंने गैस पे एक पैन चढ़ा दिया कढ़ाई और उसके अंदर मैं डाल दूंगी पानी। पानी में इसमें हाफ बोतल पानी की ऐड कर दूंगी और इसको अच्छे से बॉयल होने दूंगी गाइस। और देखिए गाइस, पानी हमारा बॉयल होना शुरू हो गया है। ये बेले ऐड कर दूंगी जो हमने बेले थे, इसको अच्छे से हम ऐड कर देंगे। सारे बेले मैंने ऐड कर दिए हैं और इसको अच्छे से चलाते हुए पका लेने हैं, थोड़े से बॉईल कर लेने हैं। इसको इस तरह से चम्मच से मिलाने से ये एक दूसरे से जुड़े हुए होंगे तो ये खुल जाएंगे, एक एक अलग अलग हो जाएंगे गाइस। तो इस तरह से मैं चम्मच से मिलाते हुए कर लूँगी। और ये देखिए गाइस, बेले हमारे अच्छे से बॉईल हो रहे हैं, ये देख पा रहे होंगे आप।
कितने अच्छे से हमारे बेले बॉईल हो चुके हैं। ये देखिए गाइस, ये अच्छे से पक चुके हैं बेले। तो मैं गैस की फ्लेम को ऑफ़ कर दूंगी और इनको अलग से निकाल लूँगी और इसका पानी मैं फेंकूंगी नहीं, एंड में इसका पानी ही हम इसकी सब्ज़ी में ग्रेवी के तौर पे काम आएगा गाइस। तो ये देखिए मैं अलग निकाल ले। तो अब मैं एक कटोरी में इसमें डाल दूँगी half teaspoon ginger garlic paste और इसमें डाल दूँगी हाफ़ टी स्पून नमक, हाफ़ टी स्पून हल्दी पाउडर, हाफ़ टी स्पून ही मैं इसमें धनिया पाउडर डालूँगी और ये हाफ़ टी स्पून से ज़्यादा मैं इसमें रेड चिली पाउडर डालूँगी और थोड़ा सा गरम मसाला और चाट मसाला ऐड कर दूँगी हाफ़ टी स्पून और इसको अच्छे से मिक्स कर लूँगी। और अब मैं इसमें पानी डाल के इसका एक बैटर बना लेंगे। तो हम इस तरह से इसमें पानी ऐड करेंगे और इसको अच्छे से मिला लेंगे। तो ये हम मसाला इसका तैयार कर लिए गाइस। बस यही मसाला हमें इसके लिए चाहिए, इसके अलावा हम कोई मसाला और नहीं लेंगे गाइस। तो ये देखिए मसाला हमारा रेडी हो चुका है और ये मैंने जो बेले बॉईल करके रखे थे वो इस तरह से अच्छे से पक चुके हैं। तो मैंने इसको अच्छे से निकाल लिया है पानी से बाहर और इसका पानी भी मैं इसका यूज़ करने वाली हूँ गाइस। तो चलिए गाइस, तो कढ़ाई चढ़ा दी है मैंने गैस पे। एक बड़ा चम्मच मैं इसमें ऑयल डाल देती हूँ और मैं अब इसमें हींग पाउडर डाल दूँगी और इसको जीरा डाल के अच्छे से चटकने दूँगी। तो ये जीरा मैंने डाल दिया। तो अब वो जो मसाला हमने बनाया था वो इसमें ऐड कर दूँगी और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे गाइस। सारा मसाला हम इसमें ऐड कर देंगे और कुछ इस तरह से हम इसको मिक्स कर लेंगे गाइस। बहुत ही आसान तरीके से हम ये सब्ज़ी बनाएंगे गाइस। जब कुछ मन ना करे कुछ बनाने का तो इस तरह से झटपट बनाइए ये सब्ज़ी। तो काफ़ी अच्छी ये सब्ज़ी बन के रेडी होती है। तो अब मैं इसमें जो बेले हमने बॉईल करके रखे थे वो ऐड कर दूँगी और इनको अच्छे से मिक्स कर लूँगी। ये देखिएगा इसमें इनको काफ़ी अच्छे से मिक्स कर लूँगी। देखिएगा इस कुछ इस तरह से हमने इसको मिक्स कर लिया। चाहे तो आप इस तरह से भी इसको खा सकते हैं, लेकिन मैं इसमें थोड़ा सा पानी इसमें ग्रेवी करूँगी तो इसमें थोड़ा पानी ऐड करूँगी। तो ये देखिए गाइस, ये बेले हमारे ऑलमोस्ट रेडी है, अच्छे से पक चुके हैं ये मसाले के अंदर। देखिए कितनी आसान तरीके से हमने ये सब्जी बनाई है। तो ये देखिए मैं इसमें जो पानी हमने निकाला था ये निकाई वो ऐड कर दूंगी। इससे इसकी ग्रेवी काफ़ी टेस्टी बनेगी गाइस। इसके अंदर एक अच्छा सा टेस्ट आ जाएगा। ना प्याज ना टमाटर कुछ नहीं डाला मैंने इसमें, कोई मसाला पीस के नहीं डाला और झटपट ये सब्ज़ी बन के रेडी हो गई गाइस। तो मैं इसमें कस्तूरी मेथी डाल दूंगी, आप धनिया भी डाल सकते हैं, हरा धनिया। तो ये देखिए गाइस, इस तरह से हमारी ये सब्ज़ी बन के रेडी हो जाती है। अब मैं गैस की फ्लेम को ऑफ कर दूंगी और इस पर ढक्कन लगा के इसको रख दूंगी। तो ये देखिए गाइस, कितने अच्छे से हमारी ये सब्ज़ी बन के रेडी हो गई झटपट, बिल्कुल भी कम मसाले में एकदम आसान तरीके से हमने ये बेले की सब्ज़ी बना के रेडी कर ली है। ये देखिए, इस तरह से बनाएंगे सब्जी तो काफ़ी टेस्टी सब्जी बन के रेडी होएगी। और ये देखिए गाइस, अब सर्व कीजिए अच्छे से। ये देख पा रहे होंगे आप कितनी अच्छी हमारी ये सब्जी बन के रेडी हुई है। और मेरी वीडियो आपको पसंद आती है तो लाइक शेयर कमेंट ज़रूर कीजिए गाइस। Thank you.